जमीन विवाद में हत्याकांड को लेकर बाप बेटे को उम्र कैद की हुई सजा। बता दें कि पुन्हाना थाना के अंतर्गत गांव शमशाबाद खेचातान में छह साल पहले भतीजे की हत्या करने के आरोप में जेल में बंद शमसू और उसके बेटे तालीम को मंगलवार को नूंह के अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश संदीप कुमार दुग्गल की अदालत ने उम्र कैद की सजा सुनाई है। साथ ही उन पर 25-25 हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया है। वीरेंद्र सिंह डीएसपी नूंह के मुताबिक गांव शमशाबाद खेचेतान में गत 16 नवंबर 2017 को सात की जमीनी रंजिश में गोली मारकर हत्या कर दी थी। इस मामले में शमसू और उसके बेटे तालीम को गिरफ्तार किया गया। पुनाना क्षेत्र के गांव में ये वारदात हुई थी। जमीनी रंजिश के चलते भतीजे की हत्या कर दी गई थी। जुर्माना नहीं भरने पर दोषियों को अतिरिक्त सजा भुगतनी पड़ेगी। वीरेंद्र सिंह डीएसपी नूंह ने कहा है कि पुलिस ने मामले में मजबूती से पैरवी की थी। एडीजे संदीप दुग्गल की कोर्ट ने पुलिस की मजबूत पैरवी के चलते आरोपियों को उपरोक्त सजा सुनाई है। यह मामला पुनाना क्षेत्र का चर्चित केस था। अब हत्यारोपियों को पूरी उम्र जेल में ही बितानी पड़ेगी। आप देख रहे हैं नूंह मेवात से लियाकत अली की रिपोर्ट। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।
पुन्हाना थाना में एक शमशाबाद खैचातान गांव है, जिसमें शमसू और तालिब ये दो व्यक्ति थे जो ज़मीनी विवाद के कारण अपने भतीजे उसकी इन्होंने हत्या कर दी थी और जिसका नाम मोहम्मद साद था। तो कल जो है माननीय अदालत ने उसी मामले में इन दोनों को उम्र कैद की और दोनों को पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये के जुर्माने की सज़ा सुनाई।
पुलिस ने सर इस मामले में कितनी मजबूती से पैरवी?
ये दिखाता है कि जो है इसमें पैरवी मजबूत थी तभी जो है ये सज़ा तक पहुंच पाए हैं। निश्चित तौर से पुलिस ने इसमें बेटर इन्वेस्टिगेशन किया था और उसी के आधार पे माननीय न्यायालय ने इनको सज़ा मुकर्रर की है। ये इनका पारिवारिक ज़मीनी विवाद था और 16 नवंबर 2017 को ये घटना को अंजाम दिया।